आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ब्रेड प्याज पकौड़े की recipe. पकौड़े तो आपने बहुत तरह के बनाए होंगे और खाए भी होंगे, पर ये टू इन वन पकौड़े की recipe ना आपने बनाई होगी और ना आपने खाई होगी। आपको इस एक पकौड़े में ही दो पकौड़े का टेस्ट मिलेगा। तो चलिए इस सुपर इजी और फटाफट से बनने वाली ब्रेड प्याज पकौड़े की recipe को बनाना शुरू करते हैं। आप पूरी वीडियो देखने के बाद मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की ये सुपर इजी सी recipe कैसी लगी। तो चलिए हम इस ब्रेड प्याज पकौड़े की recipe को फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है पाँच ब्रेड, जिसे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। ये बिल्कुल फ्रेश ब्रेड है, आप देख सकते हैं। अगर आप इसे कट नहीं करेंगे तो आप इसे छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लीजिए, क्योंकि हमें इसे बस अच्छे से ग्राइंड करना है। हमें इसे बिल्कुल बारीक ग्राइंड करना है। आप देख सकते हैं मैंने इसे बिल्कुल अच्छे से पीस लिया है, ये बिल्कुल महीन पीस के तैयार हुआ है। तो चलिए अब हम इसे एक बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक बड़ा बाउल लिया है जिसमें मैं अपने ब्रेड को ट्रांसफ़र करूँगी। इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप इस छोटी छोटी बातों का ध्यान रखेंगे तो हमारा ये जो पकौड़ा है ये बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगा। तो इसके बाद हम यहाँ पे लेंगे प्याज। मैंने यहाँ पे पाँच बड़े साइज़ के प्याज लिया है जिसे मैंने कट कर लिया है। आप देख सकते हैं कि मैंने इसे बहुत मोटा या बहुत पतला नहीं काटा, बिल्कुल मैंने इसे जैसा हमारा प्याज का पकौड़ा चाहिए यानी बिल्कुल मीडियम साइज़ का मैंने यहाँ पे प्याज कट किया है। तो चलिए अब हम इसे भी उसी बाउल में ट्रांसफ़र कर देते हैं। मैंने यहाँ पे प्याज को काटने से पहले धोया था। अब हम इसमें ऐड करेंगे तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे मैंने बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया था। जैसे मैंने हरी मिर्च को काटा है, ये एक इंच अदरक का टुकड़ा है। आपको अच्छा लगे तो आप ऐड कर सकते हैं या आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच सफ़ेद नमक यानी कि सादा नमक और आधा चम्मच काला नमक। आप एक बात का ध्यान रखें कि अगर आपको सफ़ेद नमक मतलब पकौड़े में पसंद है तो आप वो डालें या फिर आप काला नमक भी डाल सकते हैं या आप किसी एक को स्किप कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे जीरा। मैंने यहाँ पे एक चम्मच जीरा डाला है। आप जीरे की जगह पे अजवाइन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम इसमें जो इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे वो है बेसन। मैंने यहाँ पे टोटल 200 ग्राम बेसन लिया है, पर मैं इस बेसन को एक बार में इस्तेमाल नहीं करूँगी। मैं इस बेसन को थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करूँगी। तो चलिए अब हम इस बेसन को इसमें ऐड कर देते हैं। मैं यहाँ पे टोटल अभी चार चम्मच बेसन का इस्तेमाल कर रही हूँ। आप भी बिल्कुल इसी मेज़र से बनाएं ताकि हमारा ये जो पकौड़ा है ये बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगा। ना बेसन बहुत कम होगा और ना बेसन बहुत ज़्यादा। हमें जैसे जैसे लगेगा कि हमें बेसन डालना चाहिए हम उसी हिसाब से बेसन को डालेंगे। बेसन डालने के बाद मैं यहाँ पे ले रही हूँ चावल का आटा। मैंने इसे भी लगभग सौ ग्राम मैंने यहाँ पे चावल का आटा लिया है, जो कि मैं इसे भी थोड़ा थोड़ा करके इसमें ऐड करूँगी। तो चलिए अब उसी मेज़र से चावल के आटे को भी इस्तेमाल कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पे चावल के आटे को भी उसी मेज़र से मतलब उसी चम्मच से मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। सेम चम्मच मैंने वहाँ यहाँ पे लिया है जिससे मैंने बेसन ऐड किया था। मैं यहाँ पे टोटल चार चम्मच चावल का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ क्योंकि आगे हम बेसन का इस्तेमाल और करेंगे। आप देख सकते हैं। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। आप यहाँ पे कश्मीरी रेड मिर्च भी मतलब कश्मीरी रेड मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, उससे भी इससे उसका कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आएगा। और अब हम इसमें डालेंगे हींग। हींग से पकौड़े में स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। आप पसंद करें तो आप इसे ज़रूर से ऐड करें। तो चलिए अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अभी हम इसमें बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। अभी हम बिना पानी के ही इसे सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। अगर आप सिर्फ प्याज के पकौड़े बना रहे हैं तो आप इसमें पानी का आपको इस्तेमाल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर मैंने यहाँ पे जो ब्रेड को मतलब ग्राइंड करके डाला है तो इसके लिए मुझे यहाँ पे प्याज का इस्तेमाल मतलब सॉरी पानी का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो चलिए हम इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स तो हो चुका है, पर इसमें भी बेसन बहुत ही ज़्यादा कम लग रहा है तो हम इसमें और बेसन ऐड करेंगे। इसीलिए मैंने इसमें सबसे पहले मतलब एक साथ सारा बेसन नहीं डाला ताकि हमें पता चल सके हम इसमें टोटल कितना चम्मच बेसन इस्तेमाल कर रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे पहले चार चम्मच बेसन डाला था और फिर से चार चम्मच बेसन, यानी कि हमने टोटल आठ चम्मच बेसन का इस्तेमाल किया है छोटे चम्मच से, और ये बड़े चम्मच से चार चम्मच बेसन है। तो आप देख सकते हैं अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और बस हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम पानी को एक बार में ऐड नहीं करेंगे, दो चम्मच तीन चम्मच हम ऐसे ही डाल के ऐड मतलब ऐसे ही डाल के इसे मिलाएंगे ताकि हमारा ये जो बैटर है ये बहुत ही ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में तैयार ना हो। तो आप देख सकते हैं ये अच्छे से बनके तैयार हो चुका है, ये बिल्कुल परफेक्ट है अब इसे तलने के लिए। तो चलिए अब हम इसे तलना शुरू करते हैं। तो तलने के लिए मैंने यहाँ पे ऑयल को पहले ही गर्म करने के लिए रख दिया था गैस पे और ये काफ़ी अच्छे से गर्म हो चुका है। तो चलिए अब हम इसे एक थोड़ा सा एक ब्रेड मतलब एक पकौड़ा डाल के चेक कर लेते हैं कि ये अच्छे से मतलब तेल गरम हुआ है या नहीं, या फिर अभी ये थोड़ा और गर्म होगा। तो अभी ये जो हमारा पकौड़ा है ये बिल्कुल अच्छे से यानी कि तेल हमारा ये जो है ये अच्छे से मतलब गर्म हो चुका है। तो अब हम इसमें अपने बाकी के पकौड़े को ऐड करेंगे तलने के लिए। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे इसे एक एक करके मैं इसमें डालना शुरू कर देती हूँ। मैंने इसका कोई शेप नहीं दिया, अगर आपको कोई भी शेप देने का मन है तो आप गोल दे सकते हैं या फिर पर, पर मुझे पकौड़े थोड़े मतलब बिना किसी शेप के ही अच्छे लगते हैं, इसीलिए मैं इसे बस उठा के और इसे डाल दे रही हूँ। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको आज की ये टू इन वन ईजी पकौड़े की recipe कैसी लगी। तो चलिए अब हम इसे हल्के हाथों से नीचे से हल्का हल्का पलट देते हैं। जब ये एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए तब हम इसे दूसरे साइड पक मतलब दूसरे साइड पलटेंगे।
अभी हम इसे बिल्कुल हल्के हाथों से मैं इसे पलट रही हूँ ताकि ये जो हमारा अभी पकौड़ा है ये बिल्कुल टूटे ना। वैसे तो ये पकौड़ा टूटेगा नहीं, पर फिर भी हमें इसे बिल्कुल हल्के हाथों से ही चलाना है। आप देख सकते हैं हमारा ये जो पकौड़ा है ये बिल्कुल अच्छे से बनके तैयार हो चुका है। इसे लगभग मतलब पकाने में मुझे छः से सात मिनट लग गए हैं। ना ये बिल्कुल हाई फ्लेम पे है और ना ये बिल्कुल लो फ्लेम पे। मैंने आपको बताना, मैं आपको ये बताना भूल गई कि हमें इसे बिल्कुल पहले हमें हाई फ्लेम पे तेल को गर्म करना है, फिर हमें इसे मीडियम फ्लेम पे करना है। तो चलिए अब हम इसी प्रोसेस से बाकी के भी पकौड़ों को तल के तैयार कर लेते हैं। मैं आप लोगों के साथ प्याज के पकौड़े की भी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो लीजिए तैयार है हमारा ब्रेड प्याज पकौड़े की रेसिपी, यानी कि ये टू इन वन प्याज के पकौड़े की रेसिपी हमारा बनके बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं ये देखने में कितना ज़्यादा अच्छा और कितना मतलब देखने में ही ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी लग रहा है और ये बना भी बिल्कुल वैसा ही था। तो चलिए हम अब इसे अच्छे से सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कि मैंने इसे सर्व कर लिया है। आपको आज की ये सुपर इजी सी रेसिपी कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा।
अभी तो बारिश का सीज़न है तो आप इस पकौड़े को आराम से बना के अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ इंजॉय कर सकते हैं। आपको आज की ये वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। ये देख रहे हैं आप, ये देखने में ही बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहा है। तो मैं आप लोगों को इसे एक बार तोड़ के दिखा देती हूँ कि ये ये अंदर से भी बिल्कुल पका हुआ है और ये बिल्कुल क्रिस्पी हमारा ये जो पकौड़ा है ये बन के तैयार है। ऊपर से बिल्कुल क्रिस्पी और अंदर से बिल्कुल नरम खाने में और ये टेस्टी भी उतना ही। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ये चिली मतलब मैंने यहाँ पे ये चटनी का इस्तेमाल किया है, जिसकी वीडियो जिसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे डाल दूँगी। मैंने इसकी भी रेसिपी शेयर को शेयर की हुई है। तो चलिए आज की ये सुपर इजी सी रेसिपी को आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। तो चलिए मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में।